नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपको दोस संजित स्वागत करता हूँ नॉलेजगेट प्लेटफॉर्म पे अभी डिसकेशन कर रहे हैं ग्राफ थियोरी का बहुत शांदार डिसकेशन चल रहा है ग्राफ कलरिंग क्या क्रोमेटिक नंबर क्या लास्ट वीडियो में डिसकस हमन यह वोड़ी उनी के लिए जो ध्यान से पढ़ने का कोशिश कर रहे बात समझ रहे हैं स्कोर करना चाहता है एक्जाम में यह देखो पहली बात ट्रिवियल ग्राफ इस बन क्रोमेटिक ट्रिवियल ग्राफ क्या होता है यह वह ग्राफ और यूंस पॉसिबल ग्राफ कोई ग्राफ में कोई दूसरा वाटेक से ना उसमें कोई एज तो बाहि अगर एक ही वर्टेक से और कलर असोशेट करना तो को एड्जासंट वेजसेंट नहीं एक ही कलर असोशेट कर दो बात खतम हो जाएगी सो डाट विल बहुन क्रोमेटिक ठीक क्लर में काम हो रहा है अ कम से कम दो color यहां पर आपको चाहिए तो बिलकूल direct बात समझ भी आती है और observe भी कर पा रहे है तो इसको ध्यान रखेगा आप कितना भी complex करो इसने बुला exactly बुल रहा है at least कम से कम दो color चाहिए यह चाहिए अगर एक edge भी आपके पास है जो कि सही बात है A complete graph KN is n chromatic to each and every vertex isn't it तो अगर हर vertex हर vertex से connect होगा तो conclusion यह है कि यहां पर आप दुबारा कोई color reuse नहीं कर पाएंगे isn't it एक color एक ही बार यूज हो सकता है तो बिलकुल सही बात इसने बोली आगे देखो a tree is always too chromatic tree पर हमने discussion नहीं आगे करेंगे what is a tree any connected and a cyclic graph कोई भी graph अगर connected है और उसके अंदर कोई cycle नहीं बन रहा कहीं पर भी लेके जाओ बट क्या नहीं बनाने का cycle नहीं बनाने का तो वह हमेशा two chromatic होगा आप करा one two इधर one again one, इधर two, इधर two, इधर one और ऐसे alternate करते जाओगे चलता जाएगा कोई भी tree दो color में color होता है याद रखना बड़ा important conclusion है bipartite graph is two chromatic sir game ही पूरा ये था कि आप जितने भी vertex होंगे उनको दो partitions में divide कर देंगे और जो भी edge होगी that will be connecting one vertex from one partition to a vertex to another partition तो एक पूरे partition को एक color कर दो, let me say color number one, color number one, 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 color number two, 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 two अब इन सब को color number one कैसे locate कर सकते है, sir इसले कर सकते है कि कोई दो आपस में adjacent तो है नहीं तो कोई tension नहीं है, तो ये 100% काम करेगा, c, c is stand for cycle, पहले बात किये starting वाली videos में अगर cycle है, even length का, so that will be two chromatic cycle है, odd length का, that will be three chromatic try करके देख लो cycle three length का, cycle four length का, cycle five length का, cycle, cycle six length का, है न, इधर आप देखोगे, one, two, माम लफस जाएगा न, one कर सकता है, उटू दो नवे adjacent है, तो कम से कम three color चाहिए, इधर, one, two, one, two, two में हो जाएगा, इधर, one, two, one, two, यहाँ, फिर माम लफस जाएगा, इधर कम से कम three color चाहिए, so बिल्कुल सही काम करता है, कोई भी graph अगर है, cycle की बात वहाँ पर हो रही है, cycle अगर even length किये, तो two color sufficient है, cycle odd length किये, तो three colors चाहिए, yes, five color, four color theorem के बारे में बात कर चुग हूँ, एक बार फिर भी याद दिला रहा हूँ, कोई भी graph अगर planer है, you can properly vertex color, हर vertex से साथ आप color associate कर सकते हो, and you know, it can be done in four colors, यह four color थे, five color किया है, इसमें एक थोड़ा सा problem है, आपको समझाता हूँ, क्या, five colors में हम कर, obviously four में कर पा रहे हैं, तो five में तो करीब आएंगे, हम किसी भी planer graph को five colors में color कर सकते हैं, that is sufficient enough, यह idea provable है, आप इसे proof कर सकते हैं, तो यह बन गे थे और हम प्रूफ भी कर पा रहे है, observation भी match कर रहा है, four color को कुछ लोग hypothesis treat करते हैं, मतलब, इसका कोई बहुत solid method नहीं कि एक दो page में बैठ के आप प्रूफ कर दो, कुछ लोग बोलते हमने computer based derivation किया, कुछ लोग कहते proof है, but it contains more than 100 pages or something like this, तो इसलिए कुछ लोग four color को hypothesis मानते हैं, लेकिन अगेन, क्या आज तक हमारे पास कोई ऐसा planar graph आया, जो बोले कि मैं चार में नहीं हो पारा, मेरे को 5 color चाहिए नहीं, हो सब पार है, तो फिर भी दो अलग अलग statement है, बुकों में आपको लिखा भी मिलेगा, पड़ आप tension मतले ना, कोई आपसे बात करें, कितना color चाहिए, बिंदाद बोलना, चार color में हो जाता है, yes, and last one is, delta G आदे, पहले हमने discussion किया है, maximum degree, किसी graph को जो vertex with a maximum degree, तो बोल रहा है, this inequality always holds good, इसको प्रूफ करने के तरीका हो सकता है, आप माल लीजे, complete graph ही देख लो, और प्रूफ क्या, वेसवाद आपको observation का ध्यान रखना है, और you can try this one, अब ये complete graph है, मुझे बताओ, complete graph में अगर 5 vertex है, तो किसी graph का maximum degree क्या हो, किसी vertex का maximum degree क्या होगा, 4, so there you see, 4 plus 1 करूँगा, so now this will be 5, और यहाँ पर आप देख रो, ये value भी 5 रहेगा, उसके लब आप कुछ भी ट्राई कर लो, basically point ये है, जो maximum degree है, उससे एक जादा, इससे जादा आपका जो, you know, chromatic number है नहीं, उस रखता है, यह तो उतना होगा, तो उससे कम होगा, चार graph बनाओ, उनके उपर भर के देखो, with observation आप खुद में खुद समझ जाओगे, क्या बात कर रहे है, है ना, तो ये कुछ important conclusion आइडियास थे, जो मुझे लगता है, कभी कभी direct पूछ लिए जादे, इन पर बात की जाती है, तो इनका basic fundamental understanding आपको होना ज़रूरी था, so, that is all in the coloring part, thank you so much, दोस्तों, अगर आप उसे सारा syllabus daily, 3 hours live पढ़ना चाहते हैं, तो gate category के अंदर subscribe करिया, an academy platform पर, ruffle good use करिये KGYT, 10% discount के लिए, बाकि सारी information के लिए, वीडियो का link आपको description में मिलेगा,